गलतफहमी एक कमाल का शब्द है जिसमें कुछ मुट्ठी भर लोग किसी झूठ को सच बनाकर उसको दिन रात जीना शुरू कर देते हैं, लेकिन जब सामना असली दुनिया से होता है तो दूध का दूध और पानी का पानी होने में उतनी ही देर लगती है जितनी बादशाह के गानों के लिरिक्स लिखने में, यानी 0.01 सेकंड। बस एक ऐसी ही गलतफहमी के नशे में चूर हमारी बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री दिन रात झूम रही है, जिसमें हिंदी फिल्मों को इंडियन सिनेमा का फेस समझा जाता है। लेकिन वो इस बात से बिल्कुल अनजान है कि बाजी पूरी तरह पलट चुकी है और नंबर वन की कुर्सी पर धीरे धीरे कुछ वेब सीरीज अपना कब्जा जमा रही हैं। एक तरफ जहाँ नेपोटिज्म जैसे कीड़े ने पूरी बॉलीवुड इंडस्ट्री को अंदर से खोखला कर दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ ओटीटी की दुनिया में कुछ जबरदस्त वेब सीरीज कंटेंट के मामले में हॉलीवुड से रेस लगाने की तैयारी कर रही हैं। फिर चाहे असुर जैसा माइथोलॉजिकल मास्टरपीस हो या फिर पाताल लोक जैसा सोसाइटी को जोरदार तमाचा, हर शो ऑडियंस के दिल में अपनी एक अलग जगह बनाने में कामयाब हो चुका है। लेकिन अपने दिल को थोड़ा सा बड़ा करने का वक्त आ गया है, क्योंकि मार्केट में एक नई वेब सीरीज रॉकेट की रफ्तार से लॉन्च हो चुकी है जो सीधा आपके दिल की जमीन पर लैंड करने वाली है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Diksha, welcome to filmi review of Breathe Into the Shadows. सबसे पहले सबसे जरूरी बात, शो को आप Amazon Prime पे देख सकते हो। टोटल 12 एपिसोड्स हैं जो 45-50 मिनट लंबे हैं। अगर एक ही दिन में पूरी सीरीज को निपटाना है तो लगभग 9 घंटे नींद से आशिकी लड़ाना बंद करना पड़ेगा। दूसरी जरूरी बात यह कि शो का इसके फर्स्ट सीजन से कोई लेना देना नहीं है। अगर आपने Breathe 1 नहीं भी देखा है तो इस सीरीज को बिल्कुल देख सकते हो। कहानी में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसको समझने के लिए पहले पार्ट की जरूरत पड़ेगी। इस बार कहानी दिल्ली में शुरू होती है, जहाँ पे अविनाश नाम के एक डॉक्टर अपनी पत्नी आभा और बेटी सिया के साथ सुकून से भरी जिंदगी बिता रहे हैं। पैसे की कोई कमी नहीं है और पूरा परिवार प्यार के सहारे धरती पर स्वर्ग के मजे ले रहा है। वैसे तो ये इंसानों के दिमाग का इलाज करके उसके अंजर पंजर दुरुस्त करने में एक्सपर्ट माने जाते हैं, लेकिन अक्सर इनकी मदद बड़े बड़े पुलिस केसेस को सॉल्व करने में भी ली जाती है। पुलिस से याद आया, कहानी के दूसरे लीड कैरेक्टर है पुलिस ऑफिसर कबीर सावंत, जो पास्ट में हुए एक खतरनाक इंसिडेंट की वजह से आजकल जेल की दीवारों में कैद हैं, लेकिन जल्द ही आज़ादी की सुबह के दर्शन करने वाले हैं। ये एक अतरंगी टाइप की पुलिस ऑफिसर हैं जिनका दिमाग किसी शातिर क्रिमिनल से भी तेज भागता है और अक्सर अपनी जान को दांव पे लगाकर ये बड़े बड़े चोर उचक्कों को इंसाफ के तराजू पे तौलने के काफी शौकीन हैं। कहानी में ट्विस्ट आता है जब अचानक एक दिन डॉक्टर अविनाश की बेटी सिया किडनैप हो जाती है और बदले में खूब सारे पैसे या फिर जमीन जायदाद नहीं बल्कि डॉक्टर को कुछ लोगों को जान से मारने का कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है। यानी बेटी की सांसें चलाए रखने के लिए अविनाश को कुछ लोगों की जिंदगी पे फुल स्टॉप लगाना पड़ेगा। बस यहाँ से कहानी में अजीबोगरीब मर्डर्स का खतरनाक सिलसिला शुरू हो जाता है, जिसको रोकने की जिम्मेदारी पुलिस ऑफिसर कबीर सावंत के कंधों पर डाल दी जाती है। क्या अपने काले भयानक पास्ट को पीछे छोड़कर ऑफिसर कबीर इन खतरनाक मर्डर्स के सिलसिले को रोकने में कामयाब हो जाएंगे, या फिर किसी साइको किलर की कठपुतली बन चुके डॉक्टर अविनाश बड़ी ही चालाकी से अपने हर मिशन को पूरा कर लेंगे? आखिर एक छोटी सी बच्ची का इस्तेमाल करके कुछ लोगों को जान से मरवाने का प्लान बनाने वाला साइको क्रिमिनल कौन है और उसका डॉक्टर अविनाश से क्या लेना देना है? इन सभी सवालों के जवाब देने का काम करती है web series Breathe Into the Shadows. देखो, शो में जिस तरीके से हर मर्डर का कनेक्शन रावण के 10 सर के साथ जोड़ा गया है, वो Breathe को इंडियन सिनेमा में एकदम यूनिक कॉन्सेप्ट के साथ प्रेजेंट करता है, जिससे मिलता जुलता कारनामा हमने इससे पहले किसी भी फिल्म या शो में नहीं देखा है। जिस तरह से शो में कास्ट किए गए लीड कैरेक्टर्स के पीछे उनकी बैक स्टोरी का ताना बाना बुना गया है, वो धीरे धीरे आपको उनकी काली दुनिया का राजदार बनने पर मजबूर कर देता है, जिसमें आप उनके सुख और दुख के साथी बन जाते हो। अगर आप चाहते हुए भी एक सीरियल किलर से नफरत ना कर पाओ और दिल में उसके लिए हमदर्दी पनपने लगे तो समझ लीजिए कि शो के राइटर्स ने चालाकी से आपके दिमाग को अपने वश में कर लिया है, जिससे छुटकारा पाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। हर छोटी छोटी डिटेल को एक दूसरे से जोड़कर जिस तरीके से पहले से लास्ट एपिसोड तक का सफर पूरा किया जाता है, वो Breathe को एक चालाक सस्पेंस थ्रिलर की शक्ल में बाहर निकालता है, जिसमें डाला गया बेहतरीन ट्विस्ट आपके दिमाग को उलट पुलट कर सकता है। सबसे कमाल की बात है कि इस कहानी में जितने भी मर्डर्स दिखाए गए हैं उनके पीछे क्रोध, वासना, डर जैसे मजेदार फ्लेवर का इस्तेमाल किया गया है, जो बाकी फिल्मों की तरह फालतू गुंडागर्दी या फिर घिसे पिटे क्राइम से एकदम अलग और नया है। हाँ, कुछ पार्ट्स हैं जहाँ पे आपको मशहूर फिल्म सॉ की याद आ सकती है और असुर के मास्क वाले किलर की भी छोटी सी झलक देखने को मिलती है। कुछ जगह पे शॉशैंक रिडेम्पशन जैसी मास्टरपीस फिल्म के सीन्स को भी रिक्रिएट करने की कोशिश की गई है, लेकिन Breathe उन सबसे इंस्पायर होकर अपनी एक अलग दुनिया बनाता है, जिसमें एक फादर डॉटर के बॉन्ड को सेंटर में रखकर एक खतरनाक मेंटल डिसऑर्डर के ऊपर से पर्दा उठाया जाता है। हाँ, लेकिन अगर आप इस सीजन को फर्स्ट सीजन से कंपेयर करोगे तो शो का लेवल थोड़ा सा नीचे जरूर हुआ है। वो खतरनाक क्राइम्स जिसने पहले सीजन को मास्टरपीस बना दिया था वो इस बार गिनती में काफी कम है। कहीं कहीं पे शो आपको थोड़ा खिंचा खिंचा सा महसूस हो सकता है, जहाँ पे कहानी रेंगती हुई धीरे धीरे मंजिल तक पहुंच जाती है। बात करूं एक्टिंग की तो Abhishek Bachchan ने कोशिश अच्छी की है, लेकिन आर माधवन की जगह लेने में वो पूरी तरह फेल हो गए हैं। उनके एक्सप्रेशंस या फिर डायलॉग्स में डाले गए इमोशंस रियलिटी के मामले में थोड़े फीके साबित होते हैं। जब आपके कंधों पर Breathe जैसे सुपरहिट शो के दूसरे सीजन को खींचने की जिम्मेदारी डाल दी जाए तो कंपैरिजन तो लाजमी सी बात है, और इस जंग में आर माधवन जूनियर बच्चन से बाजी मार लेते हैं। Amit Sadh की परफॉर्मेंस एकदम दमदार और फ्लॉलेस है, जिसमें बिना ज्यादा डायलॉग्स बोले ही वो सिर्फ अपनी आंखों के दम पर आपके दिल को चुरा सकते हैं। अमित के टैलेंट की चमक बॉलीवुड के सो कॉल्ड स्टार किड्स की आंखों में काफी चुभने वाली है। बात करूं Nithya Menen की तो अभिषेक के साथ उनकी केमिस्ट्री कुछ खास फिट नहीं बैठती है। इस बात में कोई शक नहीं है कि नित्या एक बेहतरीन एक्ट्रेस है, लेकिन इस सीरीज में उनका कैरेक्टर कहीं पीछे छूट गया है। लेकिन इस बार शो में चार चांद लगाने का काम किया है इसमें कास्ट किए गए सपोर्टिंग एक्टर्स ने, जिसमें सबसे आगे है श्रुति बपना, जिनसे नजर हटाना किसी बड़े गुनाह से कम नहीं होगा। बंदी ने अकेले अपने दम पर हर उस सीन को डोमिनेट किया है जिसमें उनका मुकाबला सीधा सीधा लीड एक्ट्रेस के साथ होता है। बॉलीवुड सावधान, एक और टैलेंटेड आउटसाइडर की एंट्री हो चुकी है। ऋषिकेश जोशी अपने भोलेपन और चालाक ह्यूमर से आपका दिल जीत लेते हैं और Amit Sadh के साथ उनकी केमिस्ट्री एकदम लाजवाब है। तो प्लबिता अपनी चमक से आपके फेस पे स्माइल आने की ताकत रखती हैं। उनके मुंह से निकला हर एक डायलॉग आपकी जिंदगी में चीनी की तरह घुलसा जाता है। तो यार कम शब्दों में बोलूं तो Breathe एक पावरफुल वेब सीरीज है जिसमें काफी कुछ नया और रंगीन देखने को मिलेगा, जो साफ इशारा करता है कि इंडियन सिनेमा की डोर आगे चलकर सिर्फ कंटेंट के हाथों में उलझने वाली है और बॉलीवुड की गाड़ी दी एंड पे जाकर परमानेंट खड़ी होने वाली है। मेरी तरफ से Breathe को पांच में से साढ़े तीन स्टार्स, एक स्टार नए तरीके की क्राइम वाली दुनिया के दर्शन कराने के लिए, एक स्टार कैमरा के साथ खेले गए मजेदार खेल के लिए जिसने सिनेमेटोग्राफी को चमका दिया है, एक स्टार Amit Sadh की पावरफुल एक्टिंग के लिए और हाफ स्टार चालाकी से पास्ट और प्रेजेंट की स्टोरीज को आपस में उलझाने के लिए। बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा थोड़ी सी खिंची और धीमी कहानी की रफ्तार के लिए और हाफ स्टार Abhishek Bachchan की एवरेज परफॉर्मेंस और नित्या के साथ उनकी कमजोर केमिस्ट्री के लिए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.